सो है एवरीवन आज की वीडियो में हम बात करेंगे अटल यूनिवर्सिटी में फाम भरते वक्त जो दिक्कातार ही उसके बारे में एंड बिलासा कॉलेज में एडमिसन स्टार्ट हो चुका है तो उसका इंपॉर्टेंट डेट क्या है और उसका फाम कैसे भनना है और कुछ और स्पेसल मिश्टेक्स जो आप लोग कर रहे हैं फाम भरते टाइम या फिर आपको कुछ डाउट है मैंने कमेंट्स में पढ़ा हुआ है तो उसको क्लियर करेंगे तो बने रहें इस वीडियो के एंड तक अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तियात से इस वीडियो को लाइक एंड सेर कर दीजेगा ऐसी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भुलेगा हलो एवरिवन माइनेम इस प्रियंका और आप देख रहें एक्स्प्लोरिंग बिलासपूर तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करते है कि जो लोग पहले फॉर्म भर रहे हैं उनको पहले सीट अलाओ किया जाएगा ऐसे मैंने कमेंट में पढ़ा तो मुझको यही समझ में आया कि आप लोग जल्दी बाजीं फॉर्म भर रहें ताकि आपको सीट पहले मिले बट ऐसा नहीं है वो परसेंट वाइस है अगर आप अगर आपको पहले नाम आएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सीट भर जाएगा तीस तारीक आते आते नहीं जितना फॉर्म हो सके सीट से कई गुना ज्यादा फॉर्म भरे जाते हैं देन उनको परसेंट वाइस लिश्ट अब किया जाता है जिसका हाई परसेंट रहता है उनको पहले प्योरिटी दी जाती है इस टाइप से लिश्ट बनता है तो इस गलत फैमी में बिल्कुल से मत रहिए कि जो पहले फॉर्म भरेगा उसको पहले सीट अलाव किया जाएगा सेकेंड यह है कि जो अभी रजिस्टेशन हो रहा है अटल यूनिवर्सिटी में वहाँ पर दिक्कत हमने देखा कल स्क्रीर रिकॉर्ड कर रहे थे कैसे फॉर्म भरे इसी को बताने के लिए तो वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आप बोल सकते हो आप मल्टिपल क सेलेक्टर नहीं कर सकते इट मिस जब आपका 80% है तो बहुत रेयर चांस है कि आप एक कॉलेज में भरे और उस कॉलेज में नाम आ ही जाए इसके लिए आपका बेस्ट है कि आप कम से कम 5-6-9-10 कॉलेज में अपलाई करें तो वह आफसन मिल ही नहीं रहे आप सिंगल कॉले से लॉग इन नहीं कर सकते से मोबाइल नंबर से अधार कार्ड इमेल इडी इन सबसे आप दुबारा से फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो बेटर है कि थोड़े दिन रूप जाहिए हम लोग यूनिवर्सिटी विजिट करने वाले हैं जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसका सल क्या हो सकता है तो थोड़े दिन वेट कर लीजे और हो सके तो आज साम को हम लोग लाइवी स्ट्रीम करेंगे अगर आप एग्री है तो कमेंड डाउन कीजेगा साम को पांच बजए लाइव स्ट्रीम करेंगे जो भी आपको डाउट है आप क्लियर कर लिजेगा और अभी बिल्कुल से फाउम मत भरिये दो तिन दिर रुख जाएए प्लीज हम लोगों का रिक्वेस्ट है ताकि आपका फाउम भी गलत ना हो और आपको भी सही से कॉलेज प्रोवाइड के जा रहे हैं वो दो टाइप के है एक उसके अफिलेटेट कॉलेज अफिलेटेट कॉलेज मिस युनिवर्सिटी के अंदर में आने वाले कॉलेजे लाइक साइंस कॉलेज हो गया जेपी वर्मा कॉलेज है जिसका वीडियो आपको पढ़ने को मिलेगा वहीं क्लासेश लगती है और वो कुछ special courses वहाँ पे चलते हैं तो इस special courses में अगर आप admission चाहते हैं तो उसके लिए आपको 300 पे करना पड़ेगा प्लस वहाँ आपको इंट्रेंस एक्जाम भी देना पड़ेगा उसी के according आपका merit list जारी होगा और बेस्ट बात यह है कि UTD courses के बारे में ज्यादा कोई जानते नहीं है तो easily admission हो जाता है अगर आपका number कम भी आता है जाम में तो जरूर से फाउम भरेगा UTD course के लिए अगर आप उसके लिए eligible है तो इसके बारे में भी हम लोग detail collect कर है courses का list मिल गया है बस future बाकी है देन हम लोग upload कर देंगे वीडियो जल्दी ही कि कौन कौन से courses ह वहाँ क्या-क्या eligibility चाहिए admission के लिए तो जरूर से UTD form के लिए भी आप सब apply की जगा better college मिलेगा better placement मिलेगा तो ज्यादा बेटर है कि आपका future भी ज्यादा बेटर होगा ठीक है अगर आपको उनकी detail नहीं पता है तो आप फाउम भरेंगे तो वहाँ पर भी सारे college की list मिल ज आते हैं जैसे बिलासा बिलासा जो है अफिलेटेड बाई है अटल यूनिवर्सिटी बस वह अपना सेप्रेट जो है admission का form सब्मीट कराता है मिस उसका जो admission का form है वह दूसरे website से होगा तो अगर आप अटल यूनिवर्सिटी के लिए रजिस्टर करना चाहते है तो लिंक के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा वहां उस लिंक को आप सेव कर लिजिए अपने वाट्स अप वगरा जहां पर भी करना है सेव करके रखिए बट रिक्वेस्ट है कि अब भी से फाओं मत भरिये और भर चुके है तो अपना ID पासवर्ड जरूर से अपने पास अब बात करते हैं बिलासा कॉलेज की एडमिशन की तो बिलासा कॉलेज का एडमिशन भी सोला जुन 2022 से स्टार्ट हो गया है बट नोटिफिकेशन जो है साम को आया सोला तारिक को ही और आप लोग इतना हरवड़ी करते हैं इसलिए कल अपलोड नहीं किया था ना किसी को र क्राम से भरिएगा सारे मतलब कंडिशन टर्म्स वगर जितने भी है सबको अच्छे से रीड कर लिजेगा उसके बाद ही बिलासा कॉलेज के लिए अपलाई कीजेगा अगर नहीं समझ में आएगा तो प्लीज रुख जाईएगा पुछ लिजेगा अच्छे से उसके बाद ही फाउम भरिएगा क्यूंकि मिश्टेक करोगे फिर दुबारास फाउम नहीं भरा जाएगा और में भी आपका कैंसल हो जाएंड कुछ और रूस दिये हुए हैं तो चलिए उसको देख लेते हैं तो यह है बिलासा कॉलेज का अफिस्यल नोटिफिकेशन यूजी एडमिस के लिए तो पोर्टल खुलने का तारिक दिया गया है 166 2022 और बंध होने का टाइम है मिस लास्ट डेट है 36 2022 तो इस फाउम को भरने के लिए जरूरी है कि आपके पास आपका ट्वेर्थ का मारक सीट होना चाहिए इट मिस परसेंट भी आपको पता है तो आप फाउम भर सकत हैं देन बात करें सीबी एसी वालों की तो सीबी एसी का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो वो लोग अभी फाउम नहीं भरेंगे उनका जब भी रिजल्ट जारी होगा उन लोग को एक्स्टा टाइमिंग दिया जाएगा फाउम भरने का एक विक का तो लोग जरूर से करेंगे अभी फाउम नहीं भरेंगे जब तक रिजल्ट ना आ जाए देन यहां पर नोटीस दिया गया है कि अगर आपको विलासा कॉलेज की कोर्सेस और उसकी फीर स्टक्चर की डिटेल नहीं पता है तो आप जरूर से देख लिजेगा हमने भी वीडियो अपलोड कर दि देन यहां पर फर्स्ट पॉइंट दिया गया है कि गुणा अनुक्रम मिस मेरिट लिस्ट के अधार पर ही आपको एड्मिसन दिया जाएगा और मेरिट लिस्ट जो है 12 था के पर्सेंट बेस से बनेगा देन यहां पर बताया गया है कि BSC Home Science एक ऐसा सब्जेक्ट है एक ऐसा कोर्स है जिसमें कोई भी स्टूडेंट अपलाई कर सकता है चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से रहा हो मैट्स से बायो से बीकॉम से आर्ट से या फिर वो किसी और कोर्स सब्खो करके आया हो वो BSC Home Science के देन जब आप अपना फाम भनना स्टार्ट करेंगे तो आपको एक यूजर आईडी मिलेगा और साथ में आप पासवर्ड जो बनाएंगे इन दोनों को आपको अच्छे सम्हाल के रखना है क्योंकि आपके डिवरिंग कॉलेज मिस जितने भी तीन साल की पढ़ाई है उसमे यही आईडी पासवर्ड आपके काम आएगी देन यहां पर बताया गया है कि आप हाम चाहे खुद से भरे चाहे साइबर कैफे से भराएं आप जरूर से उसका प्रिंट आउट ले और जरूर से उसको अच्छे से देखे कही कुछ मिश्टेक तो नहीं है और अगर मिश्ट क्लोज होने के बाद मेरिक लिष्ट जारी किया जाएगा और आपके मल्टिपल कोर्शेस में नाम आ जाते हैं तो उसमें से किसी एक विशाय में ही आपको एड्मिशन दिया जाएगा एड्मिशन के टाइम पे आपका डॉकुमेंट वेरिफिकेशन होगा तो कौन कौन से डॉकुमेंट्स लगेंगे इसके बारे में हम इन डिटेल वीडियो पना देंगे देन मोबाइल नमबर और इमेल आइडी वही दे जो आपका अभी चल रहा है किसी और का ना दे क्योंकि उसमें आपके कॉलेज के टाइम मिस अगर आपका एड्मिशन हो जाता है तो तीनों येर में उसी में OTP वगरा और बाकी डिटेल्स उन्ही में सेंड की जाएगी तो आप इसको अच्छे से भरेगा मोबाइल नमबर खुद का दीजेगा इमेल आइडी भी खुद का दीजेगा जो अभी चल रहा हो एंड यहां पर लिखा है अगर आप कोई भी गलत इन्फरमेशन देते हैं और वेरिफिकेशन के टाइम पर वो गलत चीज पकड़ी जाती है तो आपका एड्मिशन कैंसल हो जाएगा एंड आपको एड्मिशन नहीं दिया जाएगा अगर आप अपने कोर्स के साथ ही DCA का कोर्स भी करना चाहते हैं तो यहां पर अलाओ है इसमिश अगर आप BAC के साथ साथ DCA कम्पलीट करना चाहते हैं ताप उसके लिए भी आविदन करेंगे मिस रजिस्टेशन करेंगे और दोनों में एक साथ एडमिशन ले सकते हैं और दोनों को एक साथ कम्प्लीट कर सकते हैं अगर आपने 12 अको किसी बया साइक कोर्स लाइक ITI वगरा से पास किया है तो आपको सीर्फ आर्ट के लिए eligible किया जाएगा मिस आप सीर्फ अब B.A. करने के लिए eligible रहेंगे B.C. वगरा के लिए नहीं अगर आपने 12 अको agriculture से पास किया है और आपको लगता है कि आप बायोलाजी के लिए eligible है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आप बिल्कुल भी B.C. बायोलाजी में admission नहीं ले सकते इसके लिए आप eligible नहीं है यहाँ पर लिग दिया गया है देन यहाँ पर बताया गया है कि admission के time पे अभी जो आप लोग registration करेंगे उसका तो form लगे गही, print out लगे गही साथ में उसमें एक declaration भी आपको मिलेगा घोसडा पत्र करके उसको भी आप लोग download करके रखेगा और उसमें जो जो sign लगेगा उन सब sign को करा के रखेगा ताकि merit list में जब आपका नाम आया तो आप सारे documents के साथ जाए और verification करा के अपना admission complete करें तो इसके बारें हम in detail video बना देंगे जब merit list जारी होगा तब तो उसके लिए wait किजेगा और चैनल को subscribe करके रखेगा और यहाँ पर फिर से लिखा है कि कि किसी भी course में admission या फिर apply करने से पहले उस course का फिर जरूर से देख ले तो इसके बारे में in detail video बनी हुई है आप चाहे तो हमारा video check out कर सकते हैं link नीचे description box में होगा otherwise फाम भरते time भी आप वहाँ से देख सकते हैं अगर आपको फाम भरते time कुछ problem होता है कुछ doubt है या फिर courses से related कुछ पूछ ताज करनी है तो यहाँ पर जो number दी गई है यह बिलासा college के professors लोगों की है तो आप उनसे contact कर सकते हैं and timing भी दी हुई है कि कौन से time पर आप कौन से number से contact कर सकते हैं और otherwise आप हमें भी comment down करके हमसे भी पूछ सकते हैं and screen पर हमारा भी number सो हो रहा होगा आप चाहे तो वहाँ से भी हमें contact कर सकते हैं So thank you everyone, आज के वीडियो में बस इतना ही I hope कि ये वीडियो आपके लिए help फूल रही होगी तो इस वीडियो को जरूर से like and share कर दीजेगा and साम को पाच बजे live stream करने वाले हैं अगर आपको कोई भी related doubt है हमारे वीडियो से related अटली उनिवर्सिटी में अड्मिसन विलासा के एड्मिसन या फिर सीउएटी के एड्मिट काड को लेकर आपके बहुत ज़्यादा क्वेरिस आ रही है तो जरूर से live stream को जॉइन कीजेगे सामको 5 बजे आपके सारे question के answer मिलेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो मागी क्लिए टाटा बाई बाई